हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जम्मू कश्मीर सर्विस प्लस पे जो सर्विसेज हैं उन सर्विसेज के लिए हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। तो पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जिस भी सर्विसेज के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस सर्विस के बारे में पूरे डिटेल में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं और क्या इसके प्रोसेस रहते हैं, क्या डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, वो पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, अदरवाइज डिसलाइक कर देना। अगर कोई भी क्वायरी या आपकी सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसी के साथ साथ टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर दो, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली आपको क्लिक करना होगा ज्वाइन बटन पे और ज्वाइन करने के बाद आपको जॉब रिलेटेड या लेटेस्ट न्यूज जो भी है अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। तो चलो चलते हैं कंप्यूटर Screen के ऊपर।
इस वीडियो में तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप जम्मू कश्मीर में EWS यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। जनसुगम सर्विस प्लस की और भी बहुत सारी वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएंगी। income certificate हो, करेक्टर सर्टिफिकेट हो, एस सी एस टी या कोई और सर्विस हो, वो सारी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दी है मैंने यूट्यूब चैनल पे, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, गूगल पे सर्च करना होगा जनसुगम जेके। सबसे पहले आपको यहाँ पे जनसुगम जम्मू कश्मीर ये वेबसाइट शो होगी और आपको कुछ नहीं करना, सिंपली ध्यान रखिए jansugam dot J K dot G O V dot in इस वेबसाइट को आपको ओपन करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद सिंपली एक नेक्स्ट पेज आपकी Screen के ऊपर ओपन हो जाएगा। ये वेबसाइट है, ये वेबसाइट पर्टिकुलर स्टेट अडॉप्ट आपको दिख रहा होगा वन, और service total number of service जो है फोर्टी टू है, इंक्रीज हो रही है डे बाय डे, क्योंकि जो भी सर्विसेज हैं जम्मू कश्मीर में वो अंडर प्रोसेस रहती है लॉन्ग टाइम के लिए। बट डोंट वरी, ये अभी प्रोसेस चल रहा है, आने वाले टाइम में बहुत फास्ट डिलीवरी होगी हर एक, अ, सर्टिफिकेट की। तो अभी मैं आज आपको बताऊंगा EWS certificate के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, पूरा प्रोसेस अभी बताऊंगा। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अगर आप फर्स्ट टाइम इस पोर्टल पे विजिट कर रहे हैं तो आप अपने आप को रजिस्टर करें इस पोर्टल पे। ये रजिस्टर आपको दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर दें। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना full name, email ID, mobile number, password fill कर देना होगा और स्टेट जम्मू कश्मीर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये कैप्चा कोड फिल करना होगा और सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी अपना अकाउंट बनाया हुआ है तो सिंपली मैं लॉगिन पे क्लिक कर दूंगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप यूजर नेम, पासवर्ड डाल के साइन इन कर सकते हैं, मोबाइल नंबर डाल के साइन इन कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका है मोबाइल पे क्लिक करें, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल, फिल करें, ये दोनों बॉक्स पे क्लिक कर दें आप, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा, साइन इन पे क्लिक करें, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो आपको सिंपली फिल करना होगा और आप साइन लॉग इन कर सकते हैं। मैंने अपना मोबाइल नंबर फिल किया, साइन इन पे क्लिक कर दिया, यहाँ पे ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको सिंपली अपने मोबाइल पे देखना होगा और सिंपली यहाँ पे फिल कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं सिंपली अभी जो ओटीपी है वो फिल कर दूंगा आपके सामने।
और साइन इन पे क्लिक कर दूँगा। साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा, यानी कि साइन इन हो जाएगा। तो आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, लेफ्ट साइड पे आपको दिख रहा होगा अप्लाई फॉर सर्विसेज, इस पे क्लिक करें। यहाँ पे आएगा व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फाइंड करना होगा EWS certificate, यानी कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन। तो यहाँ पे आपको सिंपली फोर्थ पेज पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फोर्टी, सीरियल नंबर फोर्टी। मैं आपको बता दूं सीरियल नंबर जो है वो चेंजेस होती रहती है इनमें, तो आप सिंपली देखेंगे यहाँ पे आपको फाइंड करना होगा। अभी मैं आपको बता रहा हूँ फोर्थ पेज पे फोर्टी नंबर पे आइए, ठीक है। Application for issuance of income and assets certificate for economically weaker section by tehsildar. ये जो सर्टिफिकेट है वो डिपार्टमेंट ऑफ रिवेन्यू के द्वारा जो है वो इशू किया जाता है। तो आप सिंपली इस पर क्लिक कर दें। इस पर क्लिक करने के बाद एक नेक्स्ट पेज आपकी Screen के ऊपर ओपन हो जाएगा। Government of Union Territory of Jammu and Kashmir, application form for income and asset certificate for economically weaker section. तो यहाँ पे सबसे पहले ये नोट वगैरह भी आए हैं, पहले ये सब नहीं होता था। अभी नोट में इन्होंने रेड में बताया हुआ है कि जो भी आपको स्टार वाला ऑप्शन दिखेगा वो मैंडेटरी होगा, यानी कि आपको फील्ड करना ही होगा। नेक्स्ट, आप जो भी स्कैन्ड कॉपीज अपलोड करेंगे वो ओरिजिनल और कलर्ड होनी चाहिए। Only clear coloured scanned copy of the original document will be accepted, यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे। अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं उन जो कमेंट्स वगैरह आते हैं या मेल वगैरह मुझे आती हैं, वो कहते हैं कि जो ऑनलाइन हम अप्लाई करते हैं वो उसको अप्रूव ही नहीं करते, कहते हैं कि ऑफलाइन विजिट करो। तो आपको ऑफलाइन विजिट नहीं करना है, ये आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ऑनलाइन ही डिलीवर होगा। कोई भी अगर आपको बोलता है, अगर मे भी कुछ इशू रहता है कुछ सर्विसेज में क्या है कि आपको तहसील में विजिट करना होता है, बट ऐसा सभी सर्विसेज में नहीं है। वो मैं आपको जब अगर विजिट करना होगा, जैसे कि मैरिज सर्टिफिकेट है वहां पे आपको बुला सकते हैं, बट ये बाकी सर्विसेज जो है इनके लिए आपको विजिट नहीं करना। अगर आपको विजिट ही करना होता तो ये ऑनलाइन सब कुछ नहीं होता। ये ऑनलाइन इसीलिए है ताकि आप घर बैठे अप्लाई करें और घर पे ही आपको सर्टिफिकेट मिल जाए। तो ऐसा अगर आपको कोई भी वगैरह कहता है कि आप ऑफलाइन विजिट करें डॉक्यूमेंट्स लेकर, तो आपको कहना है कि आपने डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन अपलोड किए हुए हैं। तो इसके रिगार्डिंग आप फीडबैक भी दे सकते हैं, सबमिट फीडबैक पे। ये अलग प्रोसेस है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ऑनलाइन ही आपको डिलीवर हो जाएगा। डाउनलोड वाली वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है। तो नेक्स्ट अभी बिल्कुल टाइम वेस्ट किए बिना नेक्स्ट मूव ऑन करेंगे यहाँ पे लोकेशन डिटेल्स पे। तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको दिखा रहा है, आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी होगी, जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट होगी, अनंतनाग, बांदीपोरा या बारामूला, जो भी कश्मीर डिवीजन है, जम्मू डिवीजन, जहां से भी है। मेरी डिस्ट्रिक्ट रियासी है, मैं रियासी पे सिलेक्ट करूंगा। और नेक्स्ट तहसील, तहसील आपको सिलेक्ट करनी होगी, क्योंकि आप जब भी अपनी डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपकी डिस्ट्रिक्ट की जो भी तहसील्स होंगी वो आपको शो होंगी। तो आपको सिंपली अपनी जो तहसील है वो सिलेक्ट कर देनी होगी। नेक्स्ट आपको सर्टिफिकेट टाइप, यानी कि एक इसमें क्या है कि एक यूटी होता है, एक सेंट्रल होता है। आप सर्टिफिकेट कौन सा चाहते हैं, यूटी टाइप का या सेंट्रल टाइप का। अब इनमें डिफरेंस क्या है थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ जो मेरे नॉलेज में है। यूटी कैडेट पे देखो हर जगह इंप्लीमेंट होता है, बट कुछ स्टेट्स हैं वो सेंट्रल सर्टिफिकेट को अप्रूव करती है। वैसे ऐसा कुछ ही स्टेट्स हैं यहाँ पे सेंट्रल आपसे सर्टिफिकेट मांगा जाता है, बट यूटी के लिए आप अगर जो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप यूटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं सेंट्रल के, वो आप चूज कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया कि यूटी का कुछ स्टेट में जन कोई भी जगह कहीं पे अप्रूव नहीं होता, वो कहते हैं कि सेंट्रल चाहिए। जहाँ जो तक मेरे तक मुझे जो नॉलेज है इस बारे में वो आपको बता रहा हूँ। तो आपको जो भी टाइप का सिलेक्ट करना है आप कर सकते हैं। मैं यूटी का सिलेक्ट करूंगा यहाँ पे। नेक्स्ट आपको नेम ऑफ एप्लीकेंट यहाँ पे फिल कर देना होगा, एप्लीकेंट का नाम। नेक्स्ट आपको फोटोग्राफ ऑफ एप्लीकेंट यहाँ पे अपलोड कर देना होगा। अब इस तो यहाँ पे सिंपली अपलोड करने के बाद नेक्स्ट आपको फादर नेम यहाँ पे फिल करना होगा। जो भी एप्लीकेंट है उनके फादर नेम यहाँ पे फिल करना होगा, या गार्डियन या पर्सन अपान होम डिपेंड। ठीक है, यहाँ पे फादर नेम फिल करने के बाद नेक्स्ट आपको कास्ट यहाँ पे फिल कर देनी होगी। नेक्स्ट आता है place of residence of applicant, यहाँ पे एप्लीकेंट का जो रेजिडेंस पूरा एड्रेस जो है वो फिल करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे village, street, next pin code यहाँ पे फिल करना होगा। नेक्स्ट आपका पोस्ट ऑफिस आ जाएगा, पोस्ट ऑफिस यहाँ पे फिल करना होगा। मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना होगा, ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करनी होगी। ये सारे जो ऑप्शंस हैं वो मैंडेटरी हैं, ये आपको फिल करने ही करने हैं। नेक्स्ट आता है note, mobile number and email are used for notification. तो ये क्या होता है कि आपका जो सर्टिफिकेट है ना वो आपकी ईमेल आईडी के ऊपर भी आता है, तो इसलिए आपको ईमेल आईडी जो भी आप यहाँ पे फिल कर रहे हैं वो वर्किंग में होनी चाहिए। तो ये सारे अपडेट्स आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे अपडेट कर दिए जाएंगे। मोबाइल नंबर पे तो अभी ऐसा कुछ है नहीं, बट ईमेल आईडी पे आपको हर एक अपडेट मिलता रहता है। नेक्स्ट आता है place of residence of father, यहाँ पे फादर का पूरा एड्रेस आपको फिल करना होगा। Next whether the applicant is domicile of UT, यहाँ पे आपको येस से ही सिलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट आता है ऑक्यूपेशन ऑफ फादर, जो भी ऑक्यूपेशन है वो क्या करते हैं आपके फादर, वो आपको यहाँ पे फिल करना होगा। Next total income from all sources, तो यहाँ पे पूरी जो भी इनकम है एप्लीकेंट फादर की वो आपको यहाँ पे फिल करनी होगी पर एनम, यानी कि साल की यहाँ पे आपको फिल करनी होगी टोटल जितनी भी इनकम होगी। तो इनकम आप वही फिल करें जो आपके income certificate के ऊपर है, आप अपनी मर्जी से यहाँ पे फिल नहीं कर सकते क्योंकि आपको नेक्स्ट स्टेप में डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होगा income certificate का। तो सिंपली आप ध्यान रखिए, जो भी इनकम है साल की वो यहाँ पे आप फिल कर दें। नेक्स्ट आपको ये कंसेंट देना पड़ेगा, ये थोड़ा इम्प्रूवमेंट के लिए है, फीडबैक के लिए, अभी तो ये चल रहा नहीं है इतना, बट आप येस पे क्लिक कर दें। आने वाले टाइम में और इम्प्रूवमेंट होगी इन सर्विसेज में, ताकि आपका जो सर्टिफिकेट आप अप्लाई कर रहे हैं एप्लीकेशन वो डिले ना हो। एक टाइम पीरियड सात दिन या पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपकी जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव होने के बाद आपका सर्टिफिकेट आपको मिल जाए। तो ये नेक्स्ट प्रोसेस रहेंगे R A S rapid assessment system. तो ये अभी आप येस पे क्लिक कर दें यहाँ पे। नेक्स्ट आता है डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन पे ध्यान रखें, ये आप पढ़ लें। इन्होंने कहा है कि declare that my family does not own or possess any of the following assets. तो ये जो नीचे एसेट्स दिए हुए हैं ये आपके पास नहीं होने चाहिए अगर आप इस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। सबसे पहली बात, पाँच एकड़ of agriculture land and above, पाँच एकड़ अगर आपकी एग्रीकल्चर लैंड है या उससे ज़्यादा है तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे, ठीक है। तो ये जो भी नीचे स्टेप दिए हैं ये आपके नहीं होने चाहिए, तभी आप इस सर्टिफिकेट के लिए एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। ये आप ध्यान से देखें, declare that my family does not own or possess any of the following assets, ये एसेट्स नहीं होने चाहिए, तभी आप इस सर्टिफिकेट के लिए एलिजिबल रहेंगे। नीचे आपको सिंपली I agree पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे आपको ये जो वर्ड वेरिफिकेशन है वो फिल कर देना होगा और नीचे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद ये एक वार्निंग मैसेज आएगा, यानी कि आपको एक नेक्स्ट स्टेप जिसमें आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं नेक्स्ट पेज पे वो कंप्लीट करें तभी आपका फाइनल सबमिशन होगा। तो सिंपली ओके पे क्लिक कर दें। ओके पे क्लिक करने के बाद ये सिंपली जो भी ऑफिस आपका रहेगा, जो तहसील है, वहां पे आपकी जो एप्लीकेशन है अप्लाई हो चुकी है, बट ये कंप्लीट नहीं हुआ। अभी आपको अटैच पे क्लिक कर देना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे, जिसमें आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। और ध्यान रखिए जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं वो J P G, J P E G, P D F file में होना चाहिए और वन एम बी तक आपका रहेगा, वन एम बी से कम का होना चाहिए जो भी आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। नेक्स्ट आपका आइडेंटिटी प्रूफ। आइडेंटिटी प्रूफ में आप bank passbook, voter card, Aadhaar card की both sides, passport with address side, next आपका ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, जो भी आपके पास है वो आप आइडेंटिटी प्रूफ में चूज कर सकते हैं। Next address proof. Address proof में भी आपको डॉक्यूमेंट्स दिख रहे होंगे, आधार कार्ड है तो आधार कार्ड जनरली सबके पास होता है, तो आप दोनों चूज कर सकते हैं। अलग करना चाहे कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना चाहते हैं। नेक्स्ट आता है income certificate, gross annual family income of previous financial year. तो ध्यान रखिए मैंने आपको बताया था कि जो आप इनकम वहां पे फिल कर रहे हैं ना, वो income certificate आपके पास होना चाहिए पहले। तो income certificate इसमें आपकी एनुअल इनकम मेंशन होना चाहिए, not not monthly, annual income family की मेंशन होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको income certificate अपलोड कर देना होगा। नेक्स्ट एफिडेविट। तो ध्यान रखिए ये बड़ी चीज है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको सबसे पहले इस फॉर्म को अप्लाई करने से पहले आपके पास एक एफिडेविट होना चाहिए। एफिडेविट आपको बनवाना होगा, ठीक है। एफिडेविट आपको पता ही, नियरेस्ट आप कहीं पे भी कोर्ट वगैरह में जाके बनवा सकते हैं। तो वहाँ पे आपको ये चीज़ मेंशन करनी होगी कि applicant family does not possess the assets as may exclude him from a being a member of a. तो आपके पास ऐसे कोई एसेट्स नहीं होना चाहिए जिससे आपको एक्सक्लूड कर दिया जाए member of EWS category से। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो भी वो वहां पे दिए थे कि फाइव एकर्स है एग्रीकल्चर लैंड, उससे अब नहीं होनी चाहिए, ये सारी चीज़ मेंशन होनी चाहिए एफिडेविट में। तो आपको एफिडेविट बनवाना होगा उसी के अकॉर्डिंग। आप जैसे ही कोर्ट में अगर कहीं पर भी जाते हो आप एफिडेविट बनवाने, उनको सिर्फ आप बता देंगे कि EWS की जो सेल्फ डिक्लेरेशन एफिडेविट बनवाना है तो उनके पास प्रिंट होते हैं, वो आप सिंपली कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अलग से चाहिए आपको तो वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए अगर आपको एफिडेविट का फॉर्मेट चाहिए। तो सिंपली यहाँ पे एफिडेविट पे सिलेक्ट कर देंगे। राशन कार्ड यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। वैसे तो आपको बताया था कि जो स्टार वाले हैं वो ही अपलोड करना है, बट कोशिश करें कि ऑल यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें, क्योंकि यहाँ पे ये जो आगे जूनियर असिस्टेंट होते हैं या तहसीलदार होते हैं वो सिर्फ ये लिख लेते हैं कि एडिशनल एडिशनल डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करो। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स है ना वो आप अपलोड करो ही करो। स्टार वाले वो तो आपको मैंडेटरी करना है, बट एक्स्ट्रा राशन कार्ड अगर है वो अपलोड कर दे, वोटर आईडी है वो अपलोड कर दे, अदर कोई भी डॉक्यूमेंट्स है वो आप अपलोड कर सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद आपको सिंपली सेव पे क्लिक कर देना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो सेव हो जाएंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद इस तरह से लिस्ट आ जाएगी जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए होंगे। ये सब करने के बाद आपको पेमेंट करनी होगी। मेक पेमेंट पे क्लिक कर दें। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बीस रुपए की पेमेंट करनी होगी। ये पेमेंट करने के बाद जैसे आपकी पेमेंट सक्सेस हो जाएगी तो आपको एक एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा, वो आपको प्रिंट आउट करके अपने पास रख लेना होगा, रखना चाहें, अदरवाइज आपकी ईमेल आईडी पे वो एक्नॉलेजमेंट चला जाएगा। अब जैसे ही आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव होगा या रिजेक्ट होगा, एक्सेप्ट होगा, तो उसका पूरा अपडेट आपकी वर्किंग ईमेल आईडी पे चला जाएगा। जो भी ईमेल आईडी आपने फिल की थी एप्लीकेशन फिल करने के दौरान, उस पर आपको हर एक अपडेट मिल जाएगा। तो ये प्रोसेस था EWS certificate apply करने का। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई क्योंकि बीच में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आपको बता दी मैंने। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो अच्छी लगी अगर आपको, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो आप लाइक कर दें। कमेंट बॉक्स में अपनी क्वायरी को शेयर कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी क्वायरी आती है इस वीडियो में, वीडियो के रिलेटेड कोई भी अगर आपको क्वायरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर दो, जो भी स्टूडेंट्स हैं वहां पे आपको स्टूडेंट रिलेटेड जो भी एजुकेशनल अपडेट है वो आपको मिलते रहेंगे। Thanks for watching this video.